Hello Friends, Are You With A Medicine चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Hello Friends, आज हम बात करेंगे Freedom Cream के बारे में दोस्तो Freedom Cream मुख्या रूप से सिकिन एलर्जी से बचाव के लिए इस्तिमाल की जाती है चलिए दोस्तो जानते हैं Freedom Cream के बारे में या आपको सिकिन एलर्जी से बचाव करने में बहुत ज़दा मदद करती है इसके अलावा बहुत सारे चीजे होती हैं जो कि आपको इससे फायदा देती हैं चलिए दोस्तों जानते हैं दोस्तों अगर आपको किसी परकार की सिकिन एलर्जी हो जाए या फिर आपको Lycan Plainess की बीमारी हो जाए तो भी आपको बहुचता फायदा पहुँचाती है खुजली वाले हिस्सों पर अगर आपको लाल लाल चकत्ते हो जाते है सोरासिस की दिक्कत हो जाती है खुजली की दिक्कत, एकजिमा की दिक्कत, तवचा संबंदी किसी परकार की वीमारी या डर्माटाइटिस का रोग हो जाए इन कंडिशन में आप इस क्रीम का इस्तिमाल कर सकते हैं या आपको धीर-दीरे अपने हाथों पर मसाज करनी है या फिर जहां कहीं भी आपके खुजली वाले हिससे हैं जाहे आपके प्राइविट पार पर खुजली है वहापर आपको धीर-दीरे इसकी मसाज करनी है और आपको कुछ दिनों तक इसका इस्तिमाल करना है कुछ दिनों के इस्तिमाल से आपके खुझली हमेशा के लिए खतम हो जाएगी दोस्तो अगर इसके इंगेडेंट की बात की जाए तो इसके अंदर किलो बेक्ष्टॉल पाया जाता है जो कि आपको सेकीन एलर्जी से बचाव करने में पहुचाव मदद करता है दोस्तो यह दवा आपके सरीर पर बहुती जल्दी असर करती है और आपको एलर्जी और सूजन से बचाव करने में मदद करती है चलिए दोस्तो जानते हैं इसकी कुछ नुकसानों के बारे में दोस्तो इसके कुछ नुकसान है जैसे कि अगर किसी इंसान को एलर्जी की दिक्कत है तो उसके तबचा में जलन हो सकती है तबचा में किसी परकार की खुजडी हो सकती है तबचा पतली हो सकती है तबचा पर किसी परकार की निसान आ सकते हैं चमडी लाल हो सकती है ऐसी कुछ दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ सकता है लेकिन दोस्तों यह हर किसी इंसान के उपर अपलाई नहीं होता है कुछ लोग होते हैं जनको इस क्रीम से एलर्जी होती है उनके अंदर इस दिक्कत देखने को मिल सकती है इसके अलावा मुक्रोप से आपके सिक्टने लेस्जी से बचाव करने में यह किरीम आपकी बहुत ज़द मदद करेगी फ्रेंड्स यह थी हमारी आज की वीडियो आपको अमारी वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी है ऐसलिए दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्काइब करें बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन आप सभी को मिल सकें